कि आपको बताऊंगा कि आप 10,000 से कम की कीमत में स्मार्टफोन खरीच सकते जो 5G नेटपक को सपोर्ट करेंगा को सपोर्ट करेंगा 5G, 4G, 3G, 2G सब्सक्राइब को सब्सक्राइब करने वाले हैं चार जीवी की रहा है इसकी डिस्प्ले रहे है की 6.6 एच डिस्प्ले रहे हैं और 90 हट्रेश का रिफ्रेस रहे है यादि आप डिस्प्ले स्मूज चलेगा कुछ खत्ता कैमरा 50 मेंका पिक्सल के एक कैमरा और 0.08 का मेगा से 2nd कैमरा रहेगा और ड्यूल लेडी रहेगी और 8 मेंका पिक्सल का प्रण्ट क्राइमरा रहे है बैटरी को पांच कर दिंग रहेगा यूस्बी टाइप-C का पूर्ट रहेगा यह जितके आप इसको अपने बनाना चाहते हैं तो अप्लिक काट से ओडर कर सकते हैं आठ जानों चोप्राइश को मिल जाए अब दूसरा है ला इंचस की डिस्पलेए एचीटि डिस्पले है जो IPS LCD का है 90 Hz रिफ्रस रेंसरे टरहे है इसका है इसका बाचास मेरा पिक्सल का केमरा के दो मेगएचल के मेरा इसके जिए प्राइमरी केमरा है बैक साइड वाला और LED प्रस है 8 मेगएचल का फ्रंट C की पांच एमे एक की बै इसकी भी Octa-Code processor है 2.2 GHz, MediaTek का Dimensity chipset लगा हुआ है और 4GB की RAM है डिस्प्ले है अच्छा है दिस्प्ले है दिस्प्ले है यह भी 90 है डिस्प्रेस रेट है इसमें बैक्साइट पे दू कैमरे लगे हैं 50 मेगापिक्सर और 0.08 मेगापिक्सर और 0.08 मेगापिक्सर कैमरा है यह 55,000 mAh की बैटरी USB Type-C का पॉर्ट और पास चाल देगे है नहीं जन्याल रहे है मैं काओंगे यदि आप लावा का तरफ जाना चाहते है तो इस फोन को ना ले लावा ब्लेस 5G फोन ले तरह है और इसमें कुछ ज्यादा है इस बिस्प्रेसरे लावा यूवा 5G इस फोन को म की डिवल को प्रोसेसर है यूनिस यूनिस उन्स टी सेवन 5 जिरू का चिपसेट है और चार्जीवी की तैम है डिस्प्लेए 6.5 चंज की एचली डिस्प्लेए 90 हटेस का रिफ्रेस रेट है आई पिस दिस्प्लेए ये कैमरा इसके बैक साइट पर 2 मेगा पिक्सल और 50 मेग अब लाट है पोको एंफोर 5 जी इसकी कीमत नौजा चार्ज्ट नबबे रूपा इसकी अक्टाकोर 2.2 गिगाट प्रोसेसर है मेडिया टेक डेमन सीटी के प्रोसेसर लगा हुआ है इस पे और चार्जीवी के रैम है जाद असमलों 5-8 इंचिस के फुल एचली डिस्प्ले है IPS LCD इस्प्ले 90 हर्ट इसका रिफ्रेस रेट है पाचास और दो मेगापिक्सल के बैकसाइट कैमरा है LED प्रेस्लाइट है फ्रंट पे आड़ मेड़ेसर कैमरा है 5000 में इसकी बैटरी है जो कि पास चार्जिंग है और USB Type-C को सपोर्ट करता है यादि इन में कोई भी फोन ले झाल झाल